हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप PULL BACK को TRADE कर सकते हैं, यानी PULL BACK के बेसिस पे आप कैसे TRADE कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोगों के मन में डाउट आ रहा होगा ये PULL BACK होता क्या है, हम PULL BACK को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, और बहुत सारे लोग पिक्चर देख के PULL BACK को यहाँ पे काफ़ी हद तक आइडेंटिफाई कर लिए होंगे। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि PULL BACK होता क्या है और आप PULL BACK को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ये पिक्चर दिख रहा होगा। इनिशियली में ये जो लेवल है, ये जो लाइन है, ये आपका क्या काम कर रहा है, ये आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर से आया और इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करते हुए नीचे आ गया, और जैसे सपोर्ट लेवल ब्रेक हुआ उसके बाद ये लाइन आगे क्या काम करेगा, ये लाइन आपका आगे सपोर्ट नहीं रेसिस्टेंस के रूप में काम करेगा, क्योंकि ये सपोर्ट लेवल को ऑलरेडी ब्रेक कर दे। इसके आगे इस लाइन को आप रेजिस्टेंस लाइन समझिए। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस यहाँ से आपका वापस से अपसाइड की तरफ जाता है और ये जो रेजिस्टेंस लाइन है इसको टच करता है। अब इसको क्यों टच करता है और यहाँ से ऊपर क्यों जाता है, इन सब के पीछे रीजन है, लॉजिक है, वो सब मैं आपको आगे जब चार्ट पे ऐसा फॉर्मेशन खोजेंगे तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पे आपको बस ये समझना है। अब देखिए यहाँ पे ये गया, इसके बाद यहाँ से ये PULL BACK दिखाता है, ये नहीं नीचे से ऊपर गया और रेजिस्टेंस लाइन को टच किया, उसके बाद जो गिरावट दिखाता उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, PULL BACK बोलते हैं। और इसी PULL BACK के बेसिस पे आप अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं, TRADE कर सकते हैं। आप यहाँ पे परफेक्ट एंट्री पॉइंट, एसएल और टारगेट प्राइस फाइंड करके इस पे बेसिस पे आप TRADE ले सकते हैं। और ये काफ़ी सटीक TRADE होता है, ये मोमेंटम के बेसिस पे TRADE होता है जो कि आपको प्रॉफिट बना के देता है। और यहाँ पे आपका एक्यूरेसी लेवल भी लगभग आपका 70% के करीब होता है। तो उम्मीद करते हैं कि PULL BACK क्या है आपको एग्जैक्ट समझ में आ गया होगा, और PULL BACK को आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे वो भी यहाँ पे हमने काफ़ी हद तक बता दिया। अब नेक्स्ट वीडियो हम इसी के अपोजिट वाला पार्ट कवर करेंगे, उसको भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे ओवरव्यू दे देता हूँ। इसको आप सपोर्ट नहीं रेजिस्टेंस लेवल मान लीजिए। और प्राइस क्या होगा, प्राइस आपका नीचे से अपसाइड की तरफ आया और इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करते हुए ऊपर निकल गया। अब जैसे इसको ब्रेक किया ये रेजिस्टेंस लेवल क्या बन जाएगा, सपोर्ट लेवल बन जाएगा। फिर आपका प्राइस नीचे आएगा और ये सपोर्ट लेवल को टच करेगा और यहाँ से फिर इस तरह का PULL BACK दिखा, यानी ये PULL BACK आपका अपसाइड की तरफ भी हो सकता है और डाउन साइड की तरफ भी हो सकता है। जो PULL BACK आपका अपसाइड की तरफ देगा इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब हम इस टॉपिक को नेक्स्ट वीडियो में कवर करें वो वीडियो भी आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को भी मिस ना करें। चलिए अब हम चार्ट पे चलते हैं और ये जो PULL BACK आपका डाउन साइड की तरफ है इसको हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं और देखते हैं उसके बेसिस पे हम TRADE कैसे करेंगे और इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है वो भी यहाँ पे हम समझने की कोशिश।
तो यहाँ पे अब हम लोग चार्ट पे आते हैं। अब देख सकते हैं ये आपका निफ्टी का डेली चार्ट है। अब सबसे पहले क्वेश्चन होता है लोगों का टाइम फ्रेम को लेके, तो इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। Daily chart, two hour chart, hourly chart, thirty minute, fifteen minute, किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइम फ्रेम में डिफरेंट एग्जांपल के बेसिस पे इसको समझाने की कोशिश करूंगा, तो टाइम फ्रेम आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या फॉर्मेशन फाइंड करना है, देखिए यहाँ पे हम पुल बैक डाउन साइड की तरफ फाइंड कर रहे हैं, तो फॉर्मेशन हमें इस तरह से होना चाहिए, ये वाला पैटर्न हमें मिलना चाहिए, यानी यहाँ पे आपका रेसिस्टेंस लेवल ब्रेक होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ हुआ, ये आपका एक आपका बैरियर लेवल है, यानी आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल है, कभी सपोर्ट बनता कभी रेजिस्टेंस लेवल बनता बहुत पहले से। अब क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे ऊपर से गिरना स्टार्ट किया और इस टाइम पे ये क्या था, सपोर्ट लेवल था। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये आपका सपोर्ट था, तो इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करते हुए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और फिर यहाँ पे आपका प्राइस ऊपर गया। अब यहाँ पे प्राइस ऊपर क्यों जा रहा है, अब देखिए प्राइस यहाँ से नीचे साइड की तरफ आया क्योंकि यहाँ पे हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है और सेलिंग के बाद छोटा सा क्या होता है, हमें शॉर्ट कवरिंग भी देखने को मिलता है। शॉर्ट कवरिंग में क्या होता है, जिन लोगों ने पहले सेल किया था वो क्या करते हैं, बाई करते हैं और बाई करने के साथ ही मार्केट से एग्जिट करते हैं, यानी इस पोजीशंस को हटाने के लिए उनको बाई करना पड़ेगा और वही यहाँ पे बाइंग किया जा रहा और उसी कारण से ये छोटा सा आपको पुल बैक देखने को मिलता, आपको छोटा सा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलता। और वापस से जैसे ही ये रेजिस्टेंस लेवल के पास आता है वापस से क्या होता है, सेलिंग प्रेशर यहाँ पे आपका हावी हो जाता है, वापस से सेलर्स यहाँ पे सेलिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो जेन्युइन आपका यही पॉइंट होता है जहां पे आपको सेल साइड की तरफ एंट्री लेना है। वहीं अगर आप पहली बार ब्रेक करके नीचे जाता है इस पर आप सेल करोगे तो यहाँ पे TRAP होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। यहाँ पे बहुत बार आप TRAP हो सकते हो। यहाँ पे रियल ब्रेकआउट है या फॉल्स ब्रेकआउट है उसको आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हो। तो सबसे सिंपल और सेफ तरीका है कि आप पुल बैक के बेसिस पे TRADE करो और ये काफ़ी एक्यूरेट साबित होता है। अब देखिए यहाँ पे आने के बाद हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। अब यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, जो पहला कैंडल इस रेजिस्टेंस लाइन को टच किया उसका लोएस्ट पॉइंट अगर वो ब्रेक हो गया, उसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक होते ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। तो पहला कैंडल और एकलौता कैंडल यही रेजिस्टेंस लाइन को टच किया, इसका लोएस्ट पॉइंट ये है, इसका लोएस्ट पॉइंट जैसे ही ब्रेक हुआ ये हमारा बन जाएगा क्या, एंट्री पॉइंट बन जाएगा सेल साइड की तरफ। और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी TRADE ले सकते हो। यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस में TRADE लेना चाहते हो तो इससे ऊपर जो है आपका 17,250 है, इसके आप पुट ऑप्शंस को यहाँ पे आसानी से बाई कर सकते हो और फ्यूचर्स में भी TRADE ले सकते हो। उसके बाद प्राइस आपका यहाँ से नीचे गिरना स्टार्ट हो गया।
अब एंट्री के साथ साथ हमें क्या चाहिए, टारगेट चाहिए और स्टॉप लॉस चाहिए। तो स्टॉप लॉस क्या होगा, जो ब्रेकआउट से पहले प्रीवियस कैंडल है उसका हाईएस्ट पॉइंट, ये हमारा एसएल बन जाएगा, या नहीं तो ये जो लाइन है इससे थोड़ा सा ऊपर भी आप एज अ स्टॉप लॉस रख सकते हैं अगर ये कैंडल का लेंथ ज़्यादा हो जाता है तो। तो दो ऑप्शन है स्टॉप लॉस का, क्लियर समझ में आ गया। जो ये आपका रेजिस्टेंस लेवल इससे थोड़ा सा ऊपर रख दीजिए, या नहीं तो अगर इससे पहले जो भी कैंडल फॉर्म हुआ है उसको भी आप स्टॉप लॉस के रूप में काउंट कर सकते हैं। अब हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, जो भी प्रीवियस सपोर्ट लेवल है उसको हम टारगेट प्राइस के रूप में रखेंगे। सबसे पहला टारगेट प्राइस ये होगा, यहाँ पे इसको क्लियर कर देते हैं, टी वन हो गया। उसके बाद बात करें तो ये पार्टिकुलर लेवल भी आपका टी टू हो जाएगा और ये फाइनली टारगेट थ्री हो जाएगा, जिसको भी इसने हिट कर दिया, यानी इसने सारे टारगेट प्राइस को हिट किया। और ऑल द वे गिरावट कहाँ से दिखाया, गिरावट देखिए इसने लगभग 17,250 के लेवल से दिखाया था और वहाँ से गिरावट दिखाते हुए ये आपका ऑल द वे आया 15,750 के लेवल पे। और इसके बेसिस पे हमने शानदार काफ़ी बेहतरीन पुल बैक को आइडेंटिफाई किया और इसके बेसिस पे हम काफ़ी लंबा ट्रेड के लिए भी जा सकते हैं। तो ये आपके सामने निफ्टी में काफ़ी बेहतरीन एग्जाम्पल है। और ये आपका कब से फॉर्म हुआ है, अप्रैल 2022 से लेके आपका फॉर्म हुआ है, लगभग मई ले सकते हैं, मई 2022 तक ये फॉर्मेशन किया है। तो इसको आप जाके खुद से भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे हम और एग्जाम्पल लेते हैं। अब यहाँ पे हम आते हैं टीसीएस के चार्ट पे। देखिए यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में ले रहे हैं। अब यहाँ पे हम आवरली टाइम फ्रेम पे आ गए, यानी डेली से सीधे आवरली टाइम फ्रेम में आ गए। और जिस भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेड करते हो उसके हिसाब से आप चाहो तो स्विंग ट्रेडिंग, बीटीएसटी ट्रेडिंग कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे भी क्या था, यहाँ पे ये जो लाइन है ये आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। प्राइस आपका वापस नीचे आया, सपोर्ट लाइन को ब्रेक किया, सपोर्ट लाइन रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे, हम वेट करेंगे जब प्राइस आपका इसके आसपास आएगा, इसको टच करेगा, तब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। अब जो भी लोग यहाँ पे सेल करेंगे या यहाँ पे सेल करेंगे वो क्या हो जाएंगे, TRAP हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको TRAP से बचना है, आपको यहाँ पे PULL BACK को TRADE करना है। तो प्राइस आपका इस रेसिस्टेंस लाइन को टच किया जो कि सपोर्ट से रेजिस्टेंस में बदल गया। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें एंट्री कब लेना। देखिए ये ग्रीन वाला कैंडल छोटा सा आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, सबसे पहले यही आपको रेजिस्टेंस लाइन को टच किया था, इसका लोएस्ट पॉइंट जैसे ही ब्रेक होगा यानी ये पॉइंट हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और यहाँ पे अगर हम लेवल की बात करें तो लगभग आपका लेवल हो जाएगा थर्टी एट ट्वेंटी के आसपास, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। इस पर्टिकुलर लेवल पे यहाँ पे हम सेल करेंगे। स्टॉप लॉस इससे थोड़ा सा ऊपर, या नहीं तो इससे प्रीवियस कैंडल जो है इसको एज ए स्टॉप लॉस के रूप में काउंट कर सकते हैं। टारगेट प्राइस की बात करें तो प्रीवियस सपोर्ट लेवल सबसे पहला टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा, और उसके बाद अगर हम बात करें प्रीवियस जो भी सपोर्ट लेवल होगा वो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। और इस टारगेट प्राइस को भी इसने आसानी से हिट किया विदाउट स्टॉप लॉस को हिट किए हुए। और देखिए ऑल द वे थर्टी एट ट्वेंटी से ये लगभग आपका थर्टी सिक्स हंड्रेड के लेवल को टच किया, यानी लगभग आपका 200 पॉइंट के करीब ही आपका गिरावट दिखाया, यानी इसने अच्छा खासा गिरावट दिखाया। लगभग आप परसेंटेज वाइज देखें तो लगभग आपका सेवन परसेंट करीब ये आपको यहाँ से गिरावट दिखाया। तो यहाँ पे आपको सारा कुछ क्लियर है। एंट्री पॉइंट जो भी पहला कैंडल इस रेड लाइन को टच करेगा उसका लोएस्ट पॉइंट ब्रेक होगा, हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस इसके जस्ट थोड़ा सा ऊपर रख लीजिए, या नहीं तो जो भी प्रीवियस कैंडल है उसके हाईएस्ट पॉइंट को आप यहाँ पे एज ए स्टॉप लॉस रख सकते हैं। टारगेट प्राइस प्रीवियस सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल वो टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो यहाँ पे हम और एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे हम रिलायंस पे आते हैं। अब देखिए रिलायंस के टू आवर के चार्ट पे आ गए, यानी यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में आपको बताने की कोशिश करें ताकि आपको सारा कुछ समझ में आ जाए। कॉन्सेप्ट ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस आपको जो पैटर्न फाइंड करना है ये वाला पैटर्न फाइंड करना है। अब यहाँ पे भी देखिए इस तरह का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है, और यहाँ पे हम एंट्री कहाँ पे लेंगे, देखिए सबसे पहला ये छोटा सा ग्रीन कैंडल है वो इस रेजिस्टेंस लाइन को टच किया था, इसका लोएस्ट पॉइंट आपका इसके करीब है, यानी ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट जो कि हमारा होगा लगभग आपका 2380 के आसपास। और उसके बाद प्रीवियस आपका जो सपोर्ट लाइन ये ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा, यानी टारगेट प्राइस बन जाएगा लगभग आपका 2320 के आसपास, यानी यहाँ पे भी लगभग आपका 60 पॉइंट करीब, यानी लगभग तीन परसेंट करीब इसने भी प्रॉफिट यानी रिटर्न यहाँ पे हमें अच्छा खासा रिटर्न दे दिया। तो इसके बेसिस पे आप आसानी से ट्रेड ले सकते हैं और ये काफ़ी सिक्योर ट्रेड है और ये काफ़ी आपको सिस्टमैटिक तरीके से सेफ्टी के साथ बताता है कि यहाँ पे अब हमें ब्रेक डाउन मिलने वाला है, ज़बरदस्त ब्रेक डाउन मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हमें डबल कंफर्मेशन मिल जाता है। सबसे पहले इसको ब्रेक किया, उसके बाद जैसे यहाँ पे आया, मतलब यहाँ पे सेलर्स बैठे हुए हैं और उन्होंने वापस से सेलिंग किया, मतलब यहाँ पे हमें कंफर्मेशन मिल जाता है कि अब यहाँ पे प्राइस डेफिनेटली नीचे साइड की तरफ जाएगा। और इसके बेसिस पे अगर आप ट्रेड करोगे तो आप TRAP से भी काफ़ी हद तक बच सकते हो। यहाँ पे और भी एग्जाम्पल है हमारे पास। अब यहाँ पे हम आ गए थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम के बेसिस पे। अब इसके बेसिस पे चाहो तो आप इंट्राडे या फिर बीटीएसटी या फिर स्विंग ट्रेडिंग भी कर सकते हो। ये पैटर्न हमें देखने को मिला, देख सकते हैं प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गया। सबसे पहले ये जो लेवल है ये थोड़ा सा मुझे यहाँ पे देख सकते हैं, ये मेरा टी वन हो जाएगा क्योंकि प्रीवियस सपोर्ट लेवल ये है। उसके बाद टी टू हमारा ये लेवल हो जाएगा जिसको भी इसने आसानी से हिट किया विदाउट स्टॉप लॉस को हिट किए हुए। स्टॉप लॉस की बात करें तो ये लेवल मेरा स्टॉप लॉस होगा, नहीं तो इसके हाईएस्ट पॉइंट को रख सकते हैं, ये भी एसएल के रूप में काम करेगा। और जो मेरा एंट्री पॉइंट बनेगा, देखिए इसको पहला कैंडल आपका जो टच किया है इसके आसपास बहुत सारा कैंडल टच किया और जैसे ब्रेक करके नीचे साइड की तरफ आया, यानी तो पहला कैंडल आप इसको ले सकते हैं, ये टच किया और इसको जैसे ब्रेक करेगा तो ये मेरा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। एंट्री पॉइंट की अगर हम बात करें तो 1750 मेरा एंट्री पॉइंट बन गया। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो 1680 लगभग आपका यहाँ पे जो है वो 70 टू 80 पॉइंट का हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। परसेंटेज वाइज देखें लगभग आपका चार से पाँच परसेंट करीब यहाँ पे हमें रिटर्न मिलता हुआ दिख रहा है। तो देख सकते हैं हर एक जगह हमें एटलीस्ट दो परसेंट से लेके पाँच परसेंट तक का रिटर्न मिलता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे जो मुझे रिटर्न मिला वो लगभग दो से तीन दिन के करीब रिटर्न मिला। यानी यहाँ पे अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं या वीकली बेसिस पे TRADE करते हैं तो यहाँ पे आपको रिटर्न मिलता हुआ दिखेगा। और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी TRADE कर सकते हैं, बस आपको स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करना है। तो यहाँ पे आप ऑप्शंस में भी काम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप 1780 यानी जिस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के करीब दिया है तो इसके आप पुट ऑप्शंस को यहाँ पे आप बाई कर सकते हो। एक्सपायरी आपका मंथली एक्सपायरी रहता है स्टॉक्स में। अगर आप चाहो तो इसको जब प्रॉफिट मिल जाता है उस टाइम पे एग्जिट कर सकते हैं। मैक्सिमम इसको आपको सात से दस दिन ही होल्ड करना पड़ेगा, उसी टाइम में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे हम और एग्जांपल देखते हैं देखते हैं अब हम नेक्स्ट एग्जांपल आते हैं एशियन पेंट का। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपका 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट सुटेबल टाइम फ्रेम है। बस यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना है, एक आपका सपोर्ट लेवल होना चाहिए जिसको ब्रेक करके प्राइस नीचे आएगा और सपोर्ट लेवल क्या बन जाएगा, रेजिस्टेंस लेवल बन जाएगा। फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास प्राइस आएगा और फिर ये आपका पुल बैक डाउन साइड की तरफ दिखाएगा, तो उसको हम TRADE करेंगे। और ये देखना बस ये जो अपसाइड मोमेंटम जाता है ये सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट कवरिंग के कारण जाता है और यहाँ पे आपको बाय करने का गलती भी नहीं करना। यानी ये जो PULL BACK आता है, ये छोटा सा जो अपसाइड मोमेंटम दिखाता है जो कि आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास जाता है, इस पर्टिकुलर टाइम में जो भी लोग बाई करेंगे वो यहाँ पे TRAP हो सकते हैं। तो आप मल्टीपल जगह TRAP से भी बच सकते हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत जगह रिटेल ट्रेडर के लिए TRAP बिछाया जाता है और उस TRAP से आप बच सकते हैं अगर आप इस तरीके से TRADE करेंगे। और यहाँ पे जो ब्रेकडाउन आता है वो डबल कंफर्मेशन के साथ ब्रेकडाउन आता है, जिसमें TRAP होने के चांसेस कम रहते हैं। और यहाँ पे भी देखिए ये जो हमारा टारगेट प्राइस इसको आसानी से इसने हिट कर दिया, क्लियर कट इसने हिट किया और यहाँ पे स्टॉप लॉस भी हमारा हिट नहीं हुआ। सबसे पहले टारगेट प्राइस इसने आसानी से हिट कर दिया। तो इस तरीके से आप मल्टीपल स्टॉक्स में TRADE कर सकते हैं, डिफरेंट टाइम फ्रेम में TRADE कर सकते हैं। और ये सारा कॉन्सेप्ट है जिसके बेसिस पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं, लाइव मार्केट में काम कर सकते हैं। और हम कोशिश करेंगे कि ये जो भी पैटर्न है, जो भी स्ट्रेटजी है, इन सब के बेसिस पे लाइव मार्केट में भी वीडियो बनाएं और वो वीडियो भी जल्द आपके सामने लाएंगे। और ये सारा कॉन्सेप्ट है जो कि आपको बहुत कम जगह बताया जाएगा और जो भी लोग बताते हैं वो आपको चार्ज करके बताते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं बताया जाता है। बस एक ही रिक्वेस्ट है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, ताकि इस तरह के जब भी हम इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपके लिए लाते रहेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और उस कंटेंट को आप मिस ना करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।